आज की वीडियो में ना मैं आपके साथ ऐसे बहुत से टिप्स शेयर करने वाली हूँ जिससे ना सिर्फ आप टेस्टी कोफ्ते बना पाएंगे बल्कि जो आपके लौकी के कोफ्ते हैं ना वे बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनकर तैयार होंगे। तो देखिए लौकी के कोफ्ते बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ये लौकी ली है। तो देखिए आप जितनी मात्रा में लौकी के कोफ्ते बनाना चाहते हैं आप उस हिसाब से ना लौकी ले सकते हैं। इसके बाद ना सभी लौकी का छिलका निकाल कर इन्हें अच्छे से साफ कर लेना है। इसके बाद देखिए लौकी को ना कद्दूकस कर लेना है। अब आप लौकी को मोटा या बारीक जिस भी तरीके से कद्दूकस करना चाहते हैं आप अपने हिसाब से अपने मनपसंद तरीके से ना इसको कद्दूकस कर सकते हैं। सभी लौकी को इस तरह से ही कद्दूकस करके ना तैयार कर लेना है। अब देखिए इस तरह से जब कद्दूकस करते हैं ना लौकी को तो लौकी के अंदर ना बहुत सारा पानी निकल आता है, तो इसलिए ना कद्दूकस की हुई लौकी को ना अच्छे से निचोड़ लेना है। निचोड़ने से जो लौकी के अंदर एक्स्ट्रा पानी है ना वो निकल जाएगा। इस तरह से लौकी के कोफ्ते बनाएंगे तो जो लौकी के कोफ्ते हैं ना बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। अगर बिना पानी निकाले ही लौकी के ऐसे ही कोफ्ते बना देंगे ना तो इसमें बेसन की मात्रा ना ज़्यादा ऐड करनी पड़ेगी, जिससे जो लौकी के कोफ्ते हैं ना खाने में टेस्टी बिल्कुल नहीं बनेंगे। और लौकी के अंदर जो पानी निकलता है ना इसका यूज आप सब्जी की ग्रेवी में कर सकते हैं, नहीं तो आप कोई और सब्जी बना रहे हैं उसमें भी ना आप इस पानी का यूज कर सकते हैं। अब देखिए मैंने सारी लौकी को ना निचोड़ कर अलग कर लिया है, तो आपको भी ना इस तरह से इस लौकी का पानी निचोड़ करना इसको इस तरह से एक बर्तन में अलग रख लेना है। अब देखिए इसके बाद ना इसमें मसाले मिला लेने हैं। तो जो मसाले हैं मसालों में सबसे पहले ले रही हूँ मैं ये एक चम्मच धनिया पाउडर। इसके बाद ना इसमें स्वाद अनुसार लाल मिर्च डाल लेनी है। इसके साथ ही इसमें डाल लेना है आधी चम्मच हल्दी, थोड़ा सा इसमें डाल लेना है गरम मसाला, इसे जो कोफ्तों का टेस्ट है ना बहुत बढ़िया आएगा। और इसके बाद ना इसमें डाल लेना है स्वाद अनुसार नमक, जितना भी आप इसमें नमक डालना चाहते हैं ना आप उस हिसाब से डाल सकते हैं। इसके बाद देखिए इसमें थोड़ा थोड़ा करके ना बेसन डालना है, सारा बेसन एकदम से नहीं डालना। अगर बाद में ज़रूरत लगेगी कि इसमें बेसन कम है तो बाकी का बेसन ना इसमें बाद में ऐड करना है। तो ये पहले मैंने तीन बड़े चम्मच बेसन इसमें ऐड किया है। इसके बाद ना इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसके बाद देखिए इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब आपको लगे कि ये चम्मच से अच्छे से मिक्स नहीं हो रहा तो आपको ना हाथ से इसको मिक्स कर लेना है। वैसे ना अगर आप हाथ से इसको मिक्स करेंगे ना तो ये ना बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अब देखिए मुझे लग रहा है इसमें बेसन की जो मात्रा है वो अभी थोड़ी कम है, तो इसमें मैं थोड़ा सा बेसन इसमें और मिला रही हूँ। तो देखिए मैंने उसी चम्मच से ना दो चम्मच बेसन इसमें और मिला लिया है। इसके बाद ना इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपको भी लगे कि जो बेसन की मात्रा है वो कम है तो आप थोड़ा सा बेसन ना इसमें इस तरीके से बाद में ही मिला सकते हैं। इसके बाद देखिए इसको ना बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब ये देखिए जो मिक्सचर है बनकर तैयार हो चुका है। तो देखिए इसके बाद ना थोड़ा सा इस तरह से मिक्सचर लेना है और हाथ से ना इसको गोल गोल बना कर ना इसके कोफ्ते बना लेने हैं। कितनी आसानी से ये बन रहे हैं। अगर आप इसका पानी नहीं निकालते तो ये जो कोफ्ते हैं इतनी आसानी से नहीं बन पाते।
तो देखिए।
देखिए सभी कोफ्ते ना इस तरह से ही बनाकर तैयार कर लेने हैं। अब देखिए मैंने कोफ्तों को फ्राई करने के लिए तेल लिया है। अब देखिए तेल को ना गर्म कर लेना है। अब आपको तेल को ना मीडियम गर्म करना है, ना तो आपको इसको बहुत ज़्यादा हाई गर्म करना है, इसके साथ ही ना ही आपको इसको लो गर्म रखना है।
अगर आप हाई गर्म तेल में कोफ्ते फ्राई करेंगे तो जो कोफ्ते हैं ना एकदम से फ्राई हो जाएंगे और अंदर से ना कच्चे रह जाएंगे, अच्छे से पक नहीं पाएंगे। इसके साथ ही लो गर्म तेल में अगर आप इनको फ्राई करते हैं ना तो जो कोफ्ते हैं ना बहुत ज़्यादा तेल पी जाते हैं। तो इसलिए जब भी आप कोफ्ते फ्राई करें ना तो जो आपको तेल है वो आपको मीडियम गर्म करके लेना है। इसके साथ ही कोफ्तों को ना कढ़ाई में डालने के बाद एकदम से टच नहीं करना। जब कोफ्ते थोड़े से फ्राई हो जाए ना उसके बाद इनको ना इस तरह से हिलाते हुए फ्राई करना है। सभी कोफ्तों को ना गोल्डन कलर होने तक ना अच्छे से फ्राई कर लेना है। अब ये देखिए जो कोफ्ते हैं कितने ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं। तो आप भी इस तरीके से कोफ्ते बनाएंगे ना तो जो आपके कोफ्ते हैं बहुत ज़्यादा सुपर सॉफ्ट बनकर तैयार होंगे। इसके बाद देखिए मैंने सेम उसी कढ़ाई में से जो एक्स्ट्रा तेल था वो निकाल लिया है और ये एक बड़ा चमचा तेल है तो इसको ना अच्छे से गर्म कर लेना है। और ये जब तेल गर्म हो जाए तो इसमें डाल लेना है लहसुन। तो ये जो लहसुन है मैंने छः से सात कलियाँ लिए हैं जिसे मैंने बारीक काट के लिया है। इसके बाद देखिए इसमें डाल लेना है एक तेज पत्ता और दो इलायची। इसके साथ ही आप इसमें ना दो लौंग भी डाल सकते हैं। और इसके बाद डाल लेना है एक चम्मच जीरा। सभी को चलाते हुए फ्राई कर लेना है जब तक कि जो इनका कच्चापन है वो दूर ना हो जाए। इसके साथ ही इसमें डाल लेनी है हरी मिर्च। तो हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जितना भी आप इसको स्पाइसी रखना चाहते हैं, नहीं तो आप इतना इसको स्किप भी कर सकते हैं। वैसे मैंने दो हरी मिर्च ली थी। अब देखिए इसके बाद ना मैंने तीन मीडियम साइज़ की प्याज ली है जिन्हें मैंने बारीक काट लिया है। तो देखिए मैंने तीन ही मीडियम साइज़ की प्याज ली थी। इसके बाद ना इसे चलाते हुए फ्राई कर लेना है, भून लेना है अच्छे जब तक कि जो प्याज है ना अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। अब देखिए इसके बाद ना टमाटर की ग्रेवी डाल लेनी है। तो इसमें ना मैंने छः से सात काजू और एक बड़ा टुकड़ा अदरक का लिया था। इसके साथ ही तीन टमाटर लेकर मैंने ना इनको अच्छे से पीस लिया था। अब देखिए इसके बाद ना इसमें मसाले मिला लेने हैं। तो जो मसाले हैं मसालों में सबसे पहले मैंने लिया है आधा चम्मच जीरा पाउडर, स्वाद अनुसार लाल मिर्च जितना भी आप डालना चाहते हैं। तो मैंने ये एक चम्मच लाल मिर्च इसमें डाला है। इसके बाद देखिए इसमें डाल लेना है नमक। तो जो नमक है वो भी आपको स्वाद अनुसार डाल लेना है, जितना भी आप इसमें नमक डालना चाहते हैं। इसके बाद डाला है मैंने इसमें पूरा एक चम्मच भर के धनिया पाउडर। इसके साथ ही इसमें डाल लेना है आधा चम्मच हल्दी। अब देखिए अगर आप इसमें कोई एक्स्ट्रा मसाला डालना चाहते हैं वो भी डाल सकते हैं। सभी को चलाते हुए अच्छे से मिक्स करते हुए पका लेना है जब तक कि जो ग्रेवी अच्छे से पक ना जाए और ग्रेवी में से ना तेल अलग ना दिखाई देने लगे। तो ग्रेवी को ना बहुत अच्छे से पका लेना ज़रूरी है। जितने अच्छे से ग्रेवी पकेगी सब्ज़ी का जो टेस्ट है उतना ही बढ़िया आएगा। ये देखिए जो ग्रेवी है कितने अच्छे से पक गई है। इस तरह से अगर सब्ज़ी बनाते हैं ना तो जो सब्ज़ी का टेस्ट है ना बहुत बढ़िया आता है। अब देखिए इसके बाद ना इसमें पानी मिला लेना है। तो जो पानी की मात्रा है ये मैंने डेढ़ कप ली है। तो आप सब्ज़ी को जितना भी ज़्यादा पतला या टाइट रखना चाहते हैं ना आप उस हिसाब से ना इसमें पानी डाल सकते हैं। वैसे ना सब्ज़ी को जब बाद में थोड़ा सा पकाते हैं तो जो सब्ज़ी है वो और भी ज़्यादा गाढ़ी होने लगती है। तो ना शुरू में जो ग्रेवी है थोड़ी सी पतली ही रखिए। इसके बाद ना इसको अच्छे से पका लेना है जब तक कि जो ग्रेवी है उसमें अच्छे से उबाल ना आ जाए।
और जब इसमें अच्छे से उबाल आ जाए तो इसमें ना जो कोफ्ते बना के रखे हुए थे ना वे मिला लेने हैं। अब देखिए कोफ्ते मिला लेने के बाद ना इसको दो मिनट और पका लेना है। आप सब्ज़ी को ढककर या फिर बिना ढके कैसे भी पकाना चाहते हो आप पका सकते हैं। और अच्छे टेस्ट के लिए इसमें थोड़ा सा गर्म मसाला डाल लेना है। इसके साथ ही थोड़ा सा इसमें हरा धनिया डाल लेना है। अब देखिए जब सब्ज़ी थोड़ी सी पतली रहे उस टाइम ही गैस पे से उतार लेना है, क्योंकि ये जो सब्ज़ी है थोड़ी ठंडी होने के बाद भी और गाढ़ी हो जाती है। आप इन लौकी के कोफ्ते को चावल, रोटी या फिर पराठा किस चीज़ के साथ भी खा सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।